Good morning students. Today we'll be studying sec- uh, sociology second unit and the topic is life opportunities, class, status and power. Hindi में जिसे हम कहते हैं जीवन अवसर, वर्ग, प्रस्थिति एवं शक्ति। इस यूनिट में हमको Life Opportunities, Class, Status और Power के बारे में मैक्स वीबर और कार्ल मैक्स क्या कहते हैं ये पढ़ना है। लेकिन उससे पहले हम पहले इस टर्म्स को समझ लेते हैं कि Life Opportunity क्या होती है, Class, Status और Power क्या होता है। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम ये पढ़ेंगे कि मैक्स वीबर और कार्ल मैक्स इस इन टर्म्स के बारे में क्या एक्सप्लेन करते हैं। हिंदी में हम इसे बोलेंगे जीवन अवसर, वर्ग, प्रस्थिति एवं शक्ति। सबसे पहले Life Opportunities, जिसे कहीं कहीं पे लाइफ चांसेस भी लिखा गया है। जीवन अवसर नाम से ही स्पष्ट है, जितने अच्छे अवसर, जितनी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़, जितने अच्छे चांसेस आपको मिलते हैं, आपकी लाइफ उतनी अच्छी हो जाती है, आपके लाइफ की क्वालिटी उतनी सुधर जाती है। ये लाइफ Status हमारे Life Opportunities हमको सेटिस्फैक्शन देता है। जितने अच्छे हमारे अकॉर्डिंग काम होता है, जो जो हमने टारगेट सेट किए हैं, अगर वैसी वैसी चीज़ें हमको मिलती हैं तो उतने अच्छे हमारा लाइफ का स्टैंडर्ड होता जाता है और अकॉर्डिंगली हमको सेटिस्फैक्शन या संतोष मिलता जाता है। लाइफ चांसेस, यह वर्ड जो है सबसे पहले, यह लाइफ अपॉर्चुनिटी जैसे मैंने कहा, यह वर्ड सबसे पहले German sociologist Marx Max Weber ने 1920 में दिया था। इसे सोशल साइंस थ्योरी में रखा गया है। According to this theory, life chances are positively correlated with one's socio economic status. एक व्यक्ति के सामाजिक आर्थिक अवस्था या स्थिति के अनुसार उसको जीवन अवसर प्राप्त होते हैं। जितने अच्छे आपकी जीवन आर्थिक स्थिति होती है, उतनी अच्छे आपके अपॉर्चुनिटीज़ होते हैं। Opportunities in this sense refer to the extent to which one has access to resources, both tangible and non-tangible, intangible ones. मतलब मूर्त और अमूर्त स्रोतों के जितने ज़्यादा हमको मिलते हैं लाइफ में, उतना अच्छा हमारा अपॉर्चुनिटी माना जाता है। जैसे कि जितना अच्छा खाना, फूड, कपड़े पहनने के लिए, जितनी अच्छी जगह रहने के लिए हमको मिलती है, या जितनी अच्छा एजुकेशन मिलता है, या जितनी अच्छी हेल्थ फैसिलिटी मिलती है, उतने अच्छे आ, समझ लेते हैं हम कि हमारे को Life Opportunity या चांसेस मिले हैं। तो रिसोर्सेज जितने ज़्यादा अच्छे मिलेंगे, मतलब उतने अच्छे Life Opportunities हमको मिली हैं, जीवन अवसर हमको अच्छे प्राप्त हुए हैं। यह Life chances comprises the individual's ability to procure goods, have a career and obtain inner satisfaction. यह हमको यह बताता है कि हम कितनी अच्छी चीज़ें हम ले सकते हैं, कितना अच्छा हम करियर में एक्सेल कर सकते हैं और उतनी ज़्यादा हमको आंतरिक संतुष्टि प्रदान करता है। In other words, the ability to satisfy one's need. जितने ज़्यादा हम अपनी ज़रूरतों को पर संतुष्टि पा लेते हैं, उतने अच्छे जीवन अवसर हमको प्राप्त हुए हैं, ऐसा हम मानते हैं। मतलब जितनी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हमको मिली है, उतनी अच्छा लाइफ Status हमारा हो गया, उतना अच्छा लाइफ स्टैंडर्ड हमारा हो गया और उतने ज़्यादा हम सेटिस्फाइड हैं। Life chances are the chances that sections of society have of achieving the things which are valued by their society. मतलब हर सोसाइटी के हर class ने अपना एक स्टैंडर्ड फिक्स करके रखा है कि इस स्टैंड इस स्टैंडर्ड की चीज़ें अगर आपके पास हैं तो आप इस class ऑफ सोसाइटी को बिलोंग करते हैं। तो जितना ज़्यादा जैसी उस class की सोसाइटी में अगर आप जाना चाहते हैं तो वैसे Life Opportunities आपको मिलने चाहिए, तब तो आप उस class ऑफ सोसाइटी को एंजॉय कर पाएंगे। हम एक एग्जाम्पल यहाँ पे लेते हैं, बहुत ही फेमस मूवी थी Titanic. I am very sure आप सबने ये मूवी देखी होगी। तो इस मूवी में जब वो शिप डूबती है तब लाइफ बोट्स अरेंज किए जाते हैं सबके लिए और एक रूल बनाया जाता है कि लाइफ बोट्स में सबसे पहले महिलाओं को और बच्चों को भेजा जाएगा। लेकिन जब भेजने का टाइम आता है तब सबसे पहले हाई class की मदर्स और फीमेल्स और बच्चों को भेजा जाता है, उसके बाद सेकेंड class, उसके बाद थर्ड class, उसके बाद लोअर class. तो ये जो class है, मतलब जो सबसे अच्छी class के लोग थे उनको सबसे अच्छे अवसर प्राप्त हुए, Life Opportunity उनकी सबसे अच्छी थी। और जैसे जैसे उनका स्टैंडर्ड गिरता गया, उनका class गिरता गया या वो नीचे के उसमें आते गए, वैसे वैसा उनके अवसर उनको कम प्राप्त हुए या नहीं प्राप्त हुए। तो जितने अच्छे class में आप जाते हैं उतने अच्छे अवसर उतने पहले आपको दिए जाते हैं या आपको प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट is class, वर्ग। वर्ग क्या चीज़ है, class क्या चीज़ है। People having the same social, economic, cultural, political and educational status are placed in one particular class. लोगों की सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और शैक्षिक अवस्था के आधार पर उन्हें वर्ग में विभाजित किया जाता है। आप किस सोसाइटी को बिलोंग करते हैं वैसा class आपको मिलेगा। आपका फाइनेंशियल Status कैसा है वैसी class आपको मिलेगी। आपका पॉलिटिकल या एजुकेशनल Status कैसा है वैसी class में आपको रखा जाता है। Characteristics of class, वर्ग की विशेषताएं। It is a group of people Formed on the basis of some specialities. वह वर्ग है जिसे, जिसमें लोगों को उनके विशेषताओं के आधार पर संगठित किया जाता है। जैसी आपकी स्पेशलिटी, जिस स्पेशलिटी को आप बिलोंग करते हैं, मतलब कि अगर आप हायर class के हैं तो आपको हायर class मिलेगा, अगर आप फाइनेंशियली स्ट्रांग हैं मतलब हायर class में जाएंगे, आप वीक हैं तो लोअर class में जाएंगे। तो आपकी क्या क्वालिटी है उसके आधार पर आपको वो class दी जाती है। It is not related to birth. यह जन्मजात अवस्था नहीं है, यह जन्म का इसमें कोई महत्व नहीं है। People of one class has difference of feelings with other class of people. एक वर्ग के लोगों में दूसरे वर्ग के लोगों के प्रति उच्चता एवं भिन्नता की भावना होती है। मतलब आप जिस भी class में होते हैं उससे दूसरे वाले class के प्रति आपके पास थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है, थोड़ा सा फीलिंग्स आपकी नेगेटिव होती हैं। Each class remains aware of its right. प्रत्येक वर्ग अपने अधिकारों के प्रति सजग, सजग होता है। हर class को अपने राइट्स पता होते हैं। Social relation of each class is always restricted to the same class. एक वर्ग के लोगों के सामाजिक संबंध अपने वर्ग के लोगों तक ही सीमित रहते हैं। मतलब सोशल रिलेशन, सामाजिक संबंध जो हैं वो पर्टिकुलर class रिस्ट्रिक्टेड होते हैं। आप अपने ही class के लोगों के साथ बहुत अच्छे से संबंध बना के रहते हैं। बर्थ is not important, मतलब ज-, आपका, अ, जन्म महत्वपूर्ण नहीं है। मतलब आप किस class में बर्थ आपका हुआ है, जन्म हुआ है, वह बिल्कुल भी महत्वपूर्ण नहीं है आपकी class डिसाइड करने के लिए। Class system is independent and anyone can enter and exit in each class. वर्ग व्यवस्था मुक्त होती है, इसमें कोई भी आ या जा सकता है। It is independent मतलब यह स्वतंत्र है, मतलब आप अपने एफर्ट्स के थ्रू, अपने प्रयासों के थ्रू अपनी class चेंज कर सकते हैं। आप हायर class में चले जा सकते हैं, अगर आपके एफर्ट्स अच्छे नहीं हैं तो आप लोअर class में भी जाते हैं। There is continuous change in position of class. आप अपने प्रयासों के थ्रू अपने class को कंटिन्यूसली बदल सकते हैं। A system of hierarchy of status, पदानुक्रम का एक प्रणाली है, मतलब आप, आपकी हायरार्की डिसाइड होती है आपकी class से। Distinctive mode of life and cultural expression of each class, प्रत्येक वर्ग के जीवन शैली और अभिव्यक्तियों की विशिष्ट विद्या होती है। मतलब हर class का एक लाइफस्टाइल होता है, एक एक्सप्रेशन होता है। आप उनके लाइफस्टाइल और एक्सप्रेशन या बिहेवियर से आप समझ सकते हैं, उनके कल्चर से आप समझ सकते हैं कि वो इंसान किस class को बिलोंग करता है।
It is difficult to measure. आप class को माप नहीं सकते हैं कि वो कितना बड़ा या कितना छोटा है। थ्री मेन क्लासेस, class के टाइप, तीन टाइप के class हैं, अपर class, मिडिल class और लोअर, उच्च, मध्यम और निम्न। अपर class में हम सारे वाइट कॉलर जॉब्स को रखते हैं, top class executives, industrialist, businessman जितने भी व्यवसायी हैं और वेल्दी रिच लोग जितने हैं, है ना, वो सब अपर class में आते हैं। मिडिल class में सारे वाइट कॉलर जॉब जो प्रोफेशनल्स होते हैं वो रखे जाते हैं। लोअर class में सारे वर्किंग class या जिन ब्लू कॉलर जॉब जिसको कहते हैं, मैनुअल जॉब, श्रमिक जितने होते हैं, लेबर्स जितने होते हैं, उनको रखा जाता है। इसके साथ एक फोर्थ class भी बनाई गई है जिसको कि पेजेंट, जिसमें कि पेजेंट्स यानी कि फार्मर्स जो कि कृषि से संबंधित लोग हैं उनको रखा गया है। उसके बाद एक फिफ्थ class का भी निर्माण हुआ है जिसमें कि सारे माइनॉरिटी अल्पसंख्यकों को रखा गया है, जिनको कि लाइफ अपॉर्चुनिटी सबसे देर से और सबसे कम क्वालिटी की मिलती है। नेक्स्ट is power, शक्ति। शक्ति की अवधारणा, concept of power. Power is the capacity of individual to influence the conduct of others. आप दूसरों पर कितने अपना प्रभाव डालते हैं उससे आपकी शक्ति, आपके पावर का पता चलता है। यह बल के प्रयोग की योग्यता न होकर वास्तविक आपका कितना बल है उस पर डिपेंड, मतलब power is capability to use force and not its actual use. यह डेफिनेशन रॉबर्ट बर्डस्टीट ने कही थी कि शक्ति बल के प्रयोग की योग्यता है, न कि उसका वास्तविक प्रयोग। माने आपको कैसे अपना पावर यूज़ करना है ये एबिलिटी पावर है, न कि अपन किसी पर पावर यूज मतलब एनफोर्स करना, किसी पर ज़बरदस्ती कुछ अपना बल लगाना is not power, लेकिन अपने पावर को यूज़ करके किसी कार्य को फिनिश करवाना that is power according to Robert Bernstein. अब characteristics of power, power की विशेषताएं, एबिलिटी टू यूज फोर्स, बल प्रयोग करने की योग्यता। आप जितना अच्छा अपने फोर्स, अपने पावर को यूज़ करते हैं उतना उतने पावरफुल आप माने जाते हैं। It depends on person, व्यक्ति से संबंधित है। ये डिपेंड करता है कौन कितना पावरफुल है वो उस व्यक्ति पर निर्भर करता है। आप किसी के भी पावर में, किसी के भी पावर से इन्फ्लुएंस नहीं होते अनलेस आप उस व्यक्ति को जानते हो, उसके पावर को जब तक जानते नहीं हैं तो आप उस पर, उससे इन्फ्लुएंस नहीं होते।
It has various forms, शक्ति के अनेक रूप होते हैं। There is inequality in effect of power, शक्ति के प्रभाव में असमानता, inequality in the effect of power. मतलब uh, किस कोई अपने क्षेत्र में ज़्यादा पावरफुल होता है, लेकिन वही इंसान जब दूसरे कंट्री में चला जाता है या दूसरे किसी जगह चला जाता है तो वो उतना इन्फ्लुएंशियल नहीं होता है। There is difference in effect of power of same person, जैसे कि एक ही शक्ति के प्रभाव में भिन्नता, मतलब अगर हमारा छत्तीसगढ़ का सीएम है, अगर वो किसी और स्टेट में जाता है तो वो उसके पावर्स उतने नहीं होते हैं जितने कि उसके खुद के स्टेट में जितने उसके पावर्स होते हैं। Then it brings behavioural changes, व्यवहार परिवर्तन। आप जितने ज़्यादा शक्तिशाली होते जाते हैं आपके व्यवहार में भी वैसे वैसे परिवर्तन आते जाते हैं। जैसे कि एक नेता अगर आप बनते हैं तो आपकी वॉइस में जो पावर है जिससे कि सारे लोग आपके अकॉर्डिंग चलने लगते हैं, लेकिन अगर आप नेता वगैरह कुछ नहीं होते या कोई एक पावरफुल पोस्ट पे आप नहीं होते और आप कुछ बोलते हैं तो आप उतने इन्फ्लुएंस नहीं डालते हैं लोगों पे, आप उनके बिहेवियर पे उतना इन्फ्लुएंस आपका नहीं रहता है। Now comes types of power, शक्ति के प्रकार। पहला है लेजिटिमेट पावर, विधि सम्मत शक्ति। Power that is given to a person based on their position और role is known as legitimate power, यानी कि पोजिशनल पावर, किसी पोजीशन की जो पावर होती है वो पावर को एंजॉय करना, that is known as legitimate power. जैसे कि प्रधानमंत्री हैं आपके, जैसे कि चीफ मिनिस्टर हैं आपके, इनके वो पोस्ट का जो पावर होता है वो आपको ऑटोमेटिकली मिलता है। रिवॉर्ड पावर या पुरस्कार शक्ति, जब आपको किसी काम को करने के बाद बोनस मिलता है, इंसेंटिव मिलता है, आपको मोटिवेट करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है ऐसी चीज़ों को, that is known as reward power या पुरस्कार शक्ति। जैसे एग्जाम्पल के लिए ले सकते हैं, आपको सी आर कैसे बनाया जाता है class का, जब आपके परसेंटेज हाई होंगे तब आपको इलेक्शन में खड़े होने का मौका मिलता है और आप, आपको फिर उसके बाद सी आर चुना जाता है। तो जब आप इंसेंटिव आपका क्या है, सी आरशिप, और आप वो कैसे प्राप्त किए हैं, आप अच्छा परफॉर्म करके उसको प्राप्त, that is a reward power या पुरस्कार शक्ति। अच्छा प्रदर्शन करने पर आपको सी आर बनाया गया, class का सी आर बनाया गया, that is reward power. Then coercive power या अनिवार्य शक्ति, influences others behaviour by their ability to threaten and punish others. जब आप में किसी को पनिश करने की पावर आ जाती है, पावर दी जाती है, that is known as coercive power या फिर अनिवार्य शक्ति। जैसे कि आप लेट आते हैं तो आपको मार्क्स कम दिए जाते हैं, आपको एबसेंट लगाया दिया जाता है, तो that is known as coercive power. आपको पनिश करने की पावर जब किसी को दी जाती है that is known as, या लेट सबमिशन असाइनमेंट्स जैसे आपके चल रहे हैं तो आप लेट सबमिशन करते हैं तो आपको कुछ पनिशमेंट मिलेगा, तो that is known as coercive power. Then referent power, दिग्दर्शन सामर्थ्य। It is the ability to influence others because they respect, admire और लाइक you. जब कोई इंसान आपको पसंद करता है, आपको बहुत रिस्पेक्ट देता है, आदर करता है, आपसे बहुत प्रभावित रहता है वो, तो वह ऑटोमेटिकली आपको एक पावर दे देता है अपने आप को कंट्रोल करने के लिए, आप उसकी सब बात मानते हैं, तो that is known as referent power. Just because that you admire that person और you respect that person और you like that person, you start obeying that person, तो that is known as referent power. Then expert power या विशेषज्ञ शक्ति, नाम से ही स्पष्ट है, आप में कोई स्किल है या आप में कोई एक्सपर्टाइज है, आप किसी चीज़ में, कोई चीज़ ऐसी है जो सिर्फ आपको आती है और किसी को नहीं आती है, तो ऑटोमेटिकली आपको वो स्किल की पावर मिल जाती है, वो एक्सपर्टाइज की पावर मिल जाती है, तो आप वो विशेषज्ञ बन जाते हैं उस पर्टिकुलर कौशल में। तो वो जब ऐसी वाली कोई पावर आपको मिलती है तो उसे कहते हैं एक्सपर्ट पावर या विशेषज्ञ शक्ति, जो एक पर्टिकुलर स्किल होने पर या कोई टैलेंट है आपके पास, कोई विशेष नॉलेज है आपके पास, ज्ञान है, उसके कारण मिलती है। सोर्सेज ऑफ पावर, क्या स्रोत हैं शक्ति के? पहला वेल्थ, जितने धनवान आप होंगे, जितनी धन आपके पास होगा वैसा शक्ति आपके पास होगा। नॉलेज, ज्ञान, अचीवमेंट, उपलब्धियाँ, ऑर्गेनाइजेशन, संगठन, जितने अच्छे संगठन से आप एसोसिएटेड होंगे उतनी ज़्यादा शक्ति आपको मिलती है। साइज़ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, संस्था का आकार, बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन है, बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है जिस पर आप, जिसमें आप काम कर रहे हैं या उससे एसोसिएटेड हैं, तो आपको उतना अच्छा पावरफुल महसूस होता है, उतने शक्तिशाली आप महसूस करते हैं। देन अथॉरिटी, सत्ता, आप अगर सत्ता में हैं, रूलिंग पार्टी से आपका संबंध है कुछ, तो आप अपने आप को पावरफुल समझते हैं। सेल्फ कॉन्फिडेंस, आत्मनिर्भर, आत्मविश्वास, आप जितने आप में आत्मविश्वास है उतना ज़्यादा आप, आप पावरफुल फील करते हैं। आपका थॉट प्रोसेस, विचार शक्ति जितनी अच्छी होती है उतना पावरफुल आप हैं। लीडरशिप क्वालिटीज़, जितने ज़्यादा नेतृत्व शक्ति अच्छी होती है आपकी, उतने आप शक्तिशाली होते हैं। लव एंड अफेक्शन, आप जितना प्रेम व प्रभाव आप दूसरों के लिए रखते हैं उतना ज़्यादा आप अपनी शक्ति प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट is status, प्रस्थिति।
Society is a network of status. समाज सामाजिक परिस्थितियों का जाल है, ऐसा किसने कहा? बर्स्टडेट ने कहा। और <clears throat> सबसे सिंपल टर्म्स में अगर हम समझें तो the term status refers to a person's rank और position in a particular context. आप एक पर्टिकुलर जगह में आपका क्या पोजीशन है, आपकी क्या अवस्था है, किस रैंक पर आपको रखा गया है, वो आपकी Status माना जाता है। किस पद पर हैं आप, किस पद की का प्रतिनिधित्व आप कर रहे हैं, वो आपका Status या प्रस्थिति कहलाती है। Characteristics ऑफ Status, प्रस्थिति की विशेषताएं, डिपेंड्स ऑन अदर्स या दूसरों पर आश्रित होती है। Same person with many status, जैसे एक व्यक्ति की अनेक परिस्थितियाँ होती हैं, जैसे कि जैसे कि एक टीचर है, वो स्कूल में टीचर है, घर में फादर है, फिर किसी का पिता है, किसी का पुत्र है, शिक्षक है, नेता है, ऐसे बहुत सारे रोल्स एक ही आदमी जब निभाता है तो उसे हम Status कॉम्प्लेक्स यानी कि प्रस्थिति संकुल कहते हैं, या Status सेट यानी कि प्रस्थिति प्रतिमान भी कहते हैं। Division of class on the basis of status, आप किस Status को बिलोंग करते हैं प्रस्थिति के आधार पर वर्ग विभाजन। आप एक समान प्रस्थिति वाले लोगों को एक वर्ग या अवस्था में रखा जाता है या एक समूह में रखा जाता है। जैसे सारे डॉक्टर्स को एक समूह में रखा जाता है, सारे शिक्षक को एक समूह में, उनका एक अपना Status होता है। इनइक्वालिटी इन नहीं, special value and honour to each status, विशेष मूल्य एवं प्रतिष्ठा, माने हर Status के लोगों को एक पर्टिकुलर समाज में इज्जत और प्रतिष्ठा मिलती है। जैसे शिक्षक हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, इनकी एक विशेष विशिष्ट प्रतिष्ठा होती है, एक विशेष स्पेशल वैल्यू होती है इनके लिए। Then inequality in role playing, सभी परिस्थितियों की निर्विघ्न असमानता है, मतलब आप एक ही व्यक्ति सभी परिस्थितियों में जस्टिफाई नहीं कर सकता हर रोल को। मतलब अगर एक टीचर है, वो एक मदर भी है और एक डॉटर भी है, सिस्टर भी है, तो ज़रूरी नहीं है कि वो सारे रोल्स को एक इक्वली ट्रीट कर पाए। वो कोई भी एक रोल को बहुत एक्सपर्टाइज के साथ निर्विघ्न करती है उस चीज़ का, लेकिन बाकी रोल्स उसके थोड़े थोड़े से कमज़ोर पड़ जाते हैं। जैसे कि वो एक अच्छी मदर नहीं होगी या एक अच्छी डॉटर नहीं होगी, लेकिन बहुत अच्छी टीचर होगी, ऐसा भी हो सकता है। Then social discrimination, सामाजिक विभेदीकरण, हर परिस्थिति के आधार पर अलग अलग सोशल Status आपको मिलता है। जितना अच्छा आपका Status होगा समाज में, उतनी अच्छी class आपको दी जाती है। मतलब आपका डिस्क्रिमिनेट आपके Status पे होता है, आपका विभेदीकरण आपके परिस्थिति के अनुसार किया जाता है। Relation with role and status, परिस्थिति एवं भूमिका का संबंध, यह दोनों आपस में सह अंतर संबंधित हैं। अगर आप अच्छा रोल प्ले करते हैं तभी आपको अच्छा Status मिलता है। अगर आप अपना रोल अच्छे से नहीं करेंगे तो आपका Status अच्छा नहीं होगा। जैसे कि आ, मैं टीचर हूँ, अगर मैं अच्छा नहीं पढ़ा रही हूँ तो मुझे एक टीचर वाला Status एंजॉय करने नहीं मिलेगा। मैं अगर एक पॉलिटिशियन हूँ, एक नेता हूँ और मैं अपना आ, वो वाला काम, अपना पॉलिटिशियन वाला रोल अच्छे से प्ले नहीं कर रही हूँ तो मुझे पॉलिटिशियन का Status नहीं एंजॉय करने मिलेगा। मतलब अगर मुझे कोई या एक डॉक्टर है, वो अच्छे से ट्रीटमेंट नहीं कर रहा है तो उसे डॉक्टर वाला Status सोसाइटी में अच्छे से नहीं मिलेगा, उसको वो रिस्पेक्ट नहीं मिलेगी। तो अगर आपको अच्छा Status चाहिए तो आपको अच्छा रोल करना पड़ेगा, और अगर आप अच्छा रोल करते हैं तो आपको समाज में एक अच्छा Status ऑटोमेटिकली मिलता है। अब ये Status दो टाइप के होते हैं, एक प्रदत्त परिस्थिति जिसे कि हम अस्क्राइब्ड Status कहते हैं, और दूसरा है अर्जित परिस्थिति या जिसे हम अचीव्ड Status कहते हैं। आप पिक्चर में देख सकते हैं एक प्लेयर है और उसके हाथ में मेडल है, उसने अचीव किया है वो पोजीशन। और अस्क्राइब्ड यानी छोटे बच्चों की फ़ोटो दिख रही है, यानी कि बाय बर्थ। तो achieved status is a status that an individual earns or chooses and that reflects their skill, ability and efforts. मतलब अचीव्ड Status क्या होगा, अर्जित परिस्थिति क्या होगी, जो आपने अपने प्रयासों से प्राप्त की है, आपने अपने कौशल और अपनी योग्यता दिखाकर उसे खुद कमाया है, आपने उसे खुद चूज़ किया है, ऑप्ट किया है अपने लिए। और अस्क्राइब्ड Status, प्रदत्त परिस्थिति क्या होगी, आप status that an individual is born with और otherwise assigned and has no control over. आप उसमें, आप उस Status के साथ पैदा होते हैं, आप जन्मजात उस परिस्थिति में रहते हैं, आप उसको बदल नहीं पाते हैं, आपका उस पर कोई कंट्रोल, उस पर कोई नियंत्रण नहीं होता है।
It is ascribed status. It is one which an individual gets at his birth. It is conferred by him by his group और सोसाइटी. उसके उससे समाज या उसकी सोसाइटी उसको वो या उसका जो वर्ग है वो समूह जो है वो उसको देता है। It may be based on sex, age, caste और कलर। मतलब जैसे सेक्स लिंग है, बाय बर्थ आप मेल या फीमेल हैं, तो अगर जैसे कि हमारी इंडियन सोसाइटी में मेल को स्पेशल Status मिलता है तो वो वो Status को एंजॉय करता है। एज, अगर आप घर के बहुत सबसे बड़े हैं, संतान हैं, तो आपको बड़े के लिए जो घर के बड़े को जो सम्मान मिलता है वो Status आप एंजॉय करते हैं। लेकिन यहाँ पे कंडीशन ये भी देखने को मिलती है हमारी सोसाइटी में कि जैसे चार पांच बहनों के बाद एक भाई होता है छोटा, हालांकि वो सबसे छोटा होता है, लेकिन बीइंग अ मेल उसका इम्पोर्टेंस हम ज़्यादा रखते हैं, फैमिली में उसको ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिलती है। फिर है कास्ट, जाति। जैसे कि हमारे सोसाइटी में है चार कास्ट सिस्टम के चार टाइप्स, ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय, शूद्र। तो आप जिस कास्ट सिस्टम में हैं उसका जो Status है सोसाइटी में वो आपको मिलता है। रेस यानी प्रजाति, कलर, आपका जितना अच्छा कलर है उतना अच्छा Status, जितना डल कलर उतना कम Status हमारी सोसाइटी में ऐसा है। Then physical abilities, शारीरिक विशेषताएं, लंबे गौरे गोरा चो और लोगों की अलग Status है। वही अगर कद छोटा है, कलर डल है, आप अपंग हैं, फिजिकली डिसेबल्ड हैं, तो आपका थोड़ा सा Status वीक हो जाता है। यही चीज़ें रिश्तेदारी मतलब कि ब्लड रिलेशंस में भी देखने को मिलती हैं आपको कि जैसे कि अगर आपकी फैमिली में ही कोई बहुत अच्छा बिजनेस चल रहा है तो वो आप ही आप ही उसको कंटिन्यू करेंगे। जैसे कि राजा का बेटा राजकुमार ही बनता है, तो वो आपको ब्लड में ब्लड रिलेशंस के कारण, आपके रिश्तेदारी के कारण आपको वो Status एंजॉय करने मिलता है, जबकि आप में वो क्वालिटीज़ नहीं होती हैं कि आप उसको एंजॉय कर सकें। Then achieved status, it is one which an individually achieves by his efforts. आप अपने प्रयासों से उसे अर्जित करते हैं, इसका जन्म से कोई आधार नहीं होता है और आपको ये गुण, योग्यता और क्षमताओं पर आधारित होता है। Man born in a low caste may be his efforts become the prime minister and achieve thereby a high status. माने आप अपनी योग्यता, अपने गुण, अपनी क्षमताओं के आधार पर एक अच्छा पद प्राप्त कर सकते हैं, बजाय आप एक लो कास्ट में पैदा होने के बावजूद आप अपने प्रयासों से एक अच्छा Status अर्जित कर सकते हैं। तो उसको बोलते हैं अर्जित परिस्थिति या अचीव्ड Status.
ये एक एग्जाम्पल देख सकते हैं हम, एस्क्राइब्ड और अचीव्ड Status. एक ही इंसान, वो मेल या फीमेल हो सकता है, उसकी एज है, वो बड़ा या छोटा हो सकता है, वो अपर मिडिल या लोअर Class में पैदा हो सकता है, और उसका रिलीजन, कल्चर, ये सब चीज़ बाय बर्थ उसको मिलती है। और वही किसी से शादी करने के बाद वो हस्बैंड वाइफ में से कोई एक रोल मिलता है उसको, फादर मदर में से कोई एक पेरेंट बन जाता है वो। फिर उसका प्रोफेशन जो है वो या तो टीचर, डॉक्टर, एडवोकेट, पॉलिटिशियन कुछ भी बनता है, तो वो अपने एफर्ट से बनता है। तो एस्क्राइब्ड जितने Status होती हैं वो सारी जन्मजात होती हैं, बाय बर्थ आपको मिलती हैं, उस पर आपका कंट्रोल नहीं होता है। और अचीव्ड Status, अर्जित परिस्थिति जो होती हैं वो आपको आपके प्रयासों से मिलती हैं, आप उसको बदल सकती हैं, सुधार सकते हैं। तो हमने आज Life Opportunities, Class, Status और Power, इन चीज़ों के बारे में समझा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम सोशियोलॉजिस्ट इसके बारे में क्या समझ सोचते हैं इस बारे में पढ़ेंगे। Thank you.